समझिए कि हिजाब के विरोध में हाँ। ऐसा एंकर जिससे लोगों को प्रेरणा मिलनी चाहिए, वो वैसी बेवकूफ़ी की बात करे कि मैं जो है हिजड़ा बन के चला जाऊंगा। तो अगर हिजड़ा बनने के लिए एक एंकर तैयार है तो आप मान लीजिए पूरा मोदी मीडिया हिजड़ा बना हुआ है।
हम्म हम्म जी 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 जी।
और ये हिजड़े जो हैं पूरे देश में हिंदू मुसलमान का फसाद से इसलिए खड़ा करना चाहते थे क्योंकि पहले चरण का जो मतदान था उसमें जो है हिंदू मुसलमान नहीं कर पा रहे थे।
हम्म हम्म।
इन्हें लगा कि हमें जो है लोग वोट नहीं देंगे।
हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और सलाम अलैकुम। मैं हूं mohammad ahmad kazmi, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आप के रूबरू। आज संडे है और इस पिछले हफ्ते में बहुत कुछ हुआ है देखने समझने के लिए, और कहा यह जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी में अब भगदड़ जैसी हालत है, पैनिक में है। कई ऐसे फोटो, ऐसी तस्वीरें, ऐसे बयान सामने आए हैं जिसमें बाकायदा वो बेचैनी नज़र आ रही है। इसके अलावा भी अभी आ, आ, इलेक्शन जारी हैं, आगे आने वाले वक्त में आ, कई और मरहले होंगे इलेक्शन के, उसमें क्या-क्या कुछ हमें देखने को मिलेगा वो, और उसके अलावा जो ये हिजाब वाला मामला है इस पर भी थोड़ी बात करेंगे। जिस तरह से चूँकि रविंदर कुमार जी से हम बात कर रहे हैं आज, और हर संडे को हम आपसे मुलाकात कराते हैं, हिजाब वाले मामले को भी किस तरह से लिया जा रहा है हम सोचते हैं उसके भी बारे में बात करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर देश किस तरफ जा रहा है। रविंदर कुमार जी, welcome है आपका। Media Star World को आपने वक्त दिया, आप हमें वक्त दे देते हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप ये बताइए कि यूपी का पहला चरण वोटिंग का हो चुका है और कई किस्म की खबरें आ रही हैं, कभी केरल और कभी वेस्ट बंगाल और इस किस्म की चीज़ें भी डिस्कस हो रही हैं यूपी में। आखिर क्या कुछ है, कहाँ खड़े हैं बीजेपी के लोग, क्या कुछ इन्हें मिलेगा, कहाँ जाएंगे, क्या होगा, नतीजा क्या नज़र आ रहा है?
एक बात तो बड़ी तय है कि बीजेपी ने हार मान ली है और हार का ये सूरत हाल है कि हालांकि मोदी जी ने एएनआई की स्मिता प्रकाश को जो इंटरव्यू दिया उसमें प्रायोजित तरीके से उन्होंने कहा कि हम पांचों राज्य जीत रहे हैं, भारी बहुमत से जीत रहे हैं। लेकिन दरअसल बीजेपी आला कमान ये मानती है कि हम पंजाब हार रहे हैं, गोवा हार रहे हैं, हम जो है मणिपुर हार रहे हैं, हम उत्तराखंड हार रहे हैं और यहाँ तक कि यूपी भी हार रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
और उसके जो एक प्रमुख मुख्यमंत्री हैं मध्य प्रदेश के शिवराज सिंह चौहान, उनकी जो एक वीडियो वायरल है, बड़ी लीक होती है, उसमें वो कह रहे हैं कि हम उत्तर प्रदेश हार रहे हैं, लेकिन मैं ये बात कहूँगा नहीं।
हम्म, अच्छा।
तो जब मैं कहूँगा नहीं तो कही तो उन्होंने ही है।
हम्म, हम्म।
तो इसका मतलब यह है कि बीजेपी
उन्हें उन्हें ये यकीन नहीं होगा कि इसकी वीडियो बन रही है, इसलिए कहूँगा नहीं।
नहीं नहीं उन्हें नहीं पता था।
हाँ, तभी तो ऐसे ही ऐसी हालत में ही तो कहता है कि मैं कहूँगा नहीं, लेकिन है ऐसा।
उन्हें पता नहीं था। जी हाँ। हाँ जी।
जी जी जी।
तो बीजेपी हार रही है और हारने का नतीजा ये है कि जो पहले चरण का मतदान हुआ वो जिन जिन क्षेत्रों में हुआ अट्ठावन सीटों पर वहाँ पर हालाँकि चौंसठ दशमलव दो प्रतिशत वोट जो है पड़े हैं।
हाँ। हम्म।
इतना मतदान हुआ है भारी मतदान हुआ है लेकिन उसके बावजूद भी बीजेपी का सुपड़ा पहले चरण में साफ हो गया।
हम्म
और उसकी वजह यह है कि एक तो किसानों की समस्याएँ खड़ी हुई हैं वहीं की वहीं एक हिंदू मुसलमान यूनिटी हो गई है एक हिंदू मुस्लिम और दलित हिंदुओं के जो दलित हैं वो भी जो है बीजेपी के खिलाफ खड़े हो गए हैं।
हम्म
और ऐसे में देश में जो है हताशा इसलिए भी है क्योंकि लोगों के पास नौकरी है ना उनके पास खाने के लिए अनाज है ना उनका व्यवसाय चल रहा है उनका दिवाला निकल गया है। और अभी हाल ही में एक बड़ौत में एक बीजेपी समर्थक उनके कार्यकर्ता की एक वायरल वीडियो आई जिसमें वो वायरल Suicide कर रहा है और वो कह रहे हैं मेरी मौत का जिम्मेदार मोदी है।
हम्म हम्म
तो ये जो इनका समर्थक है ये जूतों की दुकान करता था और आप समझिए कि उसका कहना यह है कि मोदी ने जब नोटबंदी वापस नोटबंदी ली और ये जीएसटी लागू किया तो हमारा धंधा चौपट कर दिया।
हम्म जी जी।
हम लोग भूखे मर रहे हैं। और जब लॉकडाउन हुआ तो लॉकडाउन में चूंकि वो जूतों की दुकान चलाता था तो जो जूतों का नीचे का सोल होता है वो पीयू सोल बोलते हैं।
हम्म हम्म
और उस पीयू सोल का ये है कि अगर आपने उस जूते को पहनकर चले नहीं आप महीने में एक बार तो अगर छः महीने तक वो वैसे ही रखा रहा तो वो ऐसे भुरभुरा होकर गिर जाएगा जैसे वो रेत का बना हो।
हम्म जी जी।
आपने भी ये महसूस किया होगा कई बार।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल होता है।
और मैं तो कई बार जूतों में ऐसा महसूस करता हूँ कि घर से पहन के चार कदम चले तो बस वो ऊपर का पतावा रह गया नीचे का तला गायब हो गया।
जी जी जी। हाँ पता चला। हाँ। हाँ जो कम इस्तेमाल होने वाले जूते हैं उनके साथ ही होता है।
जी हाँ तो उससे वो व्यापारी जो है बर्बाद हो गया और उसने जो है लाइव अपना जो है वीडियो बनाया और उसने Suicide किया जो अब वायरल हो रहा है।
हाँ। जी जी। हाँ।
उसकी पत्नी ने भी पति को देखकर हताशा में Suicide कर लिया और अब उसका नतीजा ये हुआ कि पहले उसकी पत्नी मर गई अस्पताल में, फिर वो मर गया और उसके बच्चे अनाथ हो गए।
हम्म।
लेकिन मज़े की बात यह है कि ये एक बड़ा राष्ट्रीय बहस का मुद्दा होना चाहिए था।
बिल्कुल बिल्कुल।
टेलीविज़न चैनल पे आना चाहिए था, अखबारों में आना चाहिए था, हर जगह इस पर चर्चा होनी चाहिए। लेकिन इस बात को मीडिया ने इस तरह नज़रअंदाज कर दिया जैसे मोदी जी जो है हमेशा उनकी आदत है कि अपने मतलब की बात को सुनते हैं, बाकी नज़रअंदाज करते हैं। उस व्यापारी के लिए ना तो बीजेपी का कोई नेता बोला, ना उसके लिए मोदी जी ने कोई ट्वीट किया, ना जो सरकार का वो कह रहा है मैं मोदी भक्त हूँ, मैं मोदी जी की गलती नहीं मानता, लेकिन मोदी जी ने मुझे बर्बाद कर दिया।
और वो उन्हीं का अंधभक्त था, उन्हीं का सपोर्टर था। हाँ हाँ। जी जी। जी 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 जी।
तो अंधभक्त में आखिर तक एक उम्मीद है कि वो जिसकी पूजा करता रहा उसकी पूजा तो करता है, लेकिन वो उसके बावजूद भी उसे जब कोई सहारा नहीं मिलता तो वो बेकार हो जाता।
ये बहुत बड़ी बात है कि वो मौत उसके सामने खड़ी है और उसके बाद भी मोदी भक्ति जारी रखे हुए है और ज़िम्मेदारी भी मोदी को बता रहा है।
जी। लेकिन जिम्मेदार भी मोदी जी को कह रहा है कि मोदी जी की वजह से आत्महत्या कर रहा हूँ क्योंकि मोदी जी ने मेरा दिवाला निकाल दिया।
हाँ। जी जी जी।
अब आप इसमें एक बड़ी विचित्र बात देखिए कि उसकी जब ये इस समय लाइव हो रही थी उसी समय संसद में इस बात पर चर्चा हो रही थी।
हम्म हम्म। अच्छा।
और संसद में भारत सरकार के मंत्री ने कहा कि 2018 से लेकर 2020 के बीच में 9,130 लोगों ने बेरोजगारी की वजह से आत्महत्या की।
हम्म हम्म हम्म। एक सौ तीस।
9,130 लोगों ने बेरोजगारी की वजह से आत्महत्या की और ये उनका आंकड़ा है कि सत्रह हज़ार लोगों ने उन चूंकि उनका दिवाला निकल गया व्यापार में घाटा हुआ उसकी वजह से उन्होंने आत्महत्या की।
जी जी जी। हम्म सत्रह हज़ार ये अलग आंकड़ा है।
ये अलग आंकड़ा है और कुल मिलाकर पच्चीस हज़ार लोगों ने 2018 से 2020 उससे पहले क्या हुआ?
हाँ। हम्म हम्म।
उससे पहले दो ही काम हुए थे। एक तो जीएसटी आया था और जीएसटी से पहले नोटबंदी आई थी।
जी जी। जी जी।
तो उसकी वजह से लोगों का दिवाला निकलना एक शब्द है कि आप अच्छा खासा काम चल रहा था और ठप हो गया।
हम्म हम्म, बिल्कुल। जी जी।
तो अब आप देखिए कि 2020 तक के आंकड़े हैं और 20 में क्या हुआ?
हम्म।
20 में लॉकडाउन लगा दिया मोदी जी ने। इक्कीस में भी लॉकडाउन लगा रहा बाईस में भी लॉकडाउन लगा हुआ है।
हाँ।
तो आप समझिए अगर पच्चीस हज़ार लोग 2018 से 2020 के बीच में आत्महत्या कर सकते हैं तो आज के दिन तो उनकी संख्या 25 लाख हो गई होगी।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो 25 लाख लोगों ने आत्महत्या कर ली मोदी जी की सरकार की नाकामी और बेहुदे प्रशासन की वजह से।
हम्म। ये बहुत ही बड़ी बात है कि इस तरह से लोग अपनी जान दे रहे हैं और कहीं सरकार में कहीं उस पर चर्चा नहीं और और सरकार उस पर कोई अफसोस भी ज़ाहिर नहीं करती। और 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 इसमें बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि ये मुसलसल मुल्क को हर तरह से तबाह करने का इंतज़ाम हुआ।
सरकार तो चाहती है बात ध्यान में ही ना आए। बिल्कुल।
यानी यानी बिल्कुल अब तो अब ये ये जो जीएसटी नोटबंदी उसके बाद लॉकडाउन और ऐसा अनसर्टेन लॉकडाउन कि उसमें हालात बहुत ख़राब हो गए। तो अभी आपको क्या लगता है सियासी आगे क्या कुछ है? आपने बताया कि वो पाँच राज्य हार रहे हैं लेकिन अभी जो एक नई बहस शुरू हुई उत्तर प्रदेश के इलेक्शन में कि वो उत्तर प्रदेश जो है वो केरल हो जाएगा वेस्ट बंगाल हो जाएगा क्या क्या होगा इस ये बिल्कुल नए किस्म की चर्चा है क्योंकि हम भी इतने लंबे अरसे से देख रहे हैं पॉलिटिक्स में।
देखिए योगी आदित्यनाथ इस समय हारे हुए सिकंदर है।
हम्म हम्म
मुकद्दर के सिकंदर पहले रहे होंगे इस समय हारे हुए सिकंदर है।
हम्म
तो इसलिए वो जो है अपने दो चार ट्वीट वगैरह करते हैं अपना इंटरव्यू जो है पब्लिक रैली में नहीं बोल रहे।
हम्म।
एक जैसे हम
रैली में रैली में तो आने का उनका आ, मौका ही नहीं रहा हिम्मत ही नहीं रही लोग लोग आ, दूसरी पार्टियों के नारे लगाने लगते हैं उनको।
हिम्मत ही नहीं रही थी। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल झंडे निकाल लेते हैं।
हाँ हाँ। जी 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 जी।
और पुलिस वाले भी आप समझिए यूपी का पुलिस वाला पहले जो मुस्तैदी से योगी के पक्ष में डंडा लेकर खड़ा होता था वो भी अंदर खाने जो है समझिए विपक्षी दलों के साथ हो गया है।
हाँ। हाँ। हाँ।
आपने देखा होगा कई पुलिस वाले जो है गुस्से में आकर या खुशी में आकर उन्होंने नारे लगाने शुरू कर दिए और बाद में उन्होंने अट्ठाईस पुलिस वालों को इन्हें सस्पेंड करना पड़ा।
अच्छा। जी। हाँ। जी जी जी। हाँ, मेरठ से तो बाकायदा वीडियो आई थी, मेरठ से वीडियो आई थी।
कई जगह ऐसा हो रहा है, कई जगह ऐसा हो रहा है।
हाँ हाँ, पुलिस वाले, ये जाहिर है वो पुलिस वाले, देखिए पुलिस वाला जो है वो कोई स्टैचू तो है नहीं, वो वो उसका घर है, उसका परिवार है, उसके माँ बाप हैं, उसके छोटे बहन भाई बड़े ये सब हैं, तो वो एक ही तो आदमी पुलिस में आया है, तो उनकी सबकी परेशानी देख करके तो उसमें ये भाव पैदा होना बहुत ही नेचुरल है।
नहीं नहीं, उसका भी घर है, परिवार है, समाज है। अब जब वो आपने जो बात की कि योगी जी कह रहे हैं कि भाई अगर पाँच साल में हमने यूपी में जो विकास किया है या यूपी जैसा बनाया है, अगर आपने हमें वोट नहीं दिया तो यूपी जो है कश्मीर जैसा हो जाएगा या बंगाल जैसा हो जाएगा या केरल जैसा हो जाएगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
अब केरल के बारे में और यूपी की तुलना करें तो ये तो ऐसे ही है किसी आदमी की साधारण सी जो है काली कलूटी बीबी हो हम्म। और उसको मैं कहूँ कि देखिए चूर्ण है, चूर्ण अगर तूने लगा दिया अपनी बीबी के तो ये ऐश्वर्या राय हो जाएगी।
हम्म, हम्म।
तो आप समझिए वो आदमी चूर्ण लगाएगा नहीं लगाएगा?
बिल्कुल लगाया वो तो।
आपने उसे सपना कौन सा दिखा दिया? बड़ा हसीन सपना दिखा दिया।
जी जी।
अब योगी जी कह रहे हैं कि यूपी जो है केरल हो जाएगा। भाई केरल जो है हिंदुस्तान में शिक्षा जो शिक्षा का स्तर है उसमें सबसे आगे है, औरतों की शिक्षा में सबसे आगे है, और वहां पर जो है 99.8% लोग जो है शिक्षित हैं।
हाँ। सबसे आगे है बिल्कुल। जी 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 जी। हम्म।
वहां पर जो है बेरोजगारी की दर बड़ी कम है। एडमिनिस्ट्रेशन जिसे हम कहते हैं, जो आज के समय में कोरोना जो बीमारी का कारण है, वहाँ की सबसे अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं हैं।
हम्म। जी जी जी। जी जी जी।
केरल एक ऐसा राज्य है जिसने समय से पहले लोगों को ऑक्सीजन दी, और केरल और तमिलनाडु ही ऐसा है जहां पर उन्होंने कोरोना होने से पहले लोगों के इलाज की व्यवस्था की, उनको राशन दिया, उनको हर चीज़ मुहैया कराई।
हम्म।
तो जो आदर्श राज्य हैं जिनको कि नीति आयोग कहता है कि नंबर एक पर केरल है, और योगी जी कह रहे हैं कि अगर आपने वोट दे दिया यूपी वालों ने तो हमारा ये प्रदेश जो है केरल बन जाएगा।
जी जी जी।
अरे भाई कौन नहीं चाहेगा केरल न बन जाए?
जी जी जी। नहीं, वो असल में देखिए आप तो उनका मजाक उड़ा रहे हैं। आप मैं मैं असल नहीं सुनिए, नहीं नहीं मैं आपको बात बताऊं, वो जब केरल कह रहे हैं तो वहाँ वहाँ लेफ्टिस्ट की सरकार रही है, वहाँ मुस्लिम लीग रही है, मुसलमानों की तादाद ज़्यादा है, शायद वो वाली बात कह रहे होंगे।
नहीं नहीं, मैं तो तथ्यों की बात कर रहा हूं। तो सीधा कहें ना भाई, सीधा कहें, ये सू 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 वाली क्या बात है, सीधा कहते हैं सुसुरी।
हाँ। हाँ तो तो वो वो परेशान
भाई अगर केरल हो जाएगा इसका मतलब वहां से मैं तो इसका स्वागत करूंगा और हर जो लिबरल आदमियों से स्वागत करना चाहिए, क्योंकि केरल में बीजेपी की बड़ी सबसे खराब गत है, उसके लोग नहीं जीतते।
हम्म हाँ। हम्म हम्म। और कश्मीर में भी हाँ।
उन्होंने मेट्रोमैन को खड़ा कर दिया, उन्होंने मेट्रोमैन को खड़ा कर दिया, इसे चीफ मिनिस्टर बनाएंगे, वो बेचारा 350 वोट पे ही हार गया, उसे कुल 350 वोट मिले।
जी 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 जी।
हाँ। उसके बाद उसको उसे इन्होंने गवर्नर बना दिया, हाँ। तब भी उसकी हताशा इतनी ज्यादा हुई कि उसने बीजेपी छोड़ दी।
जी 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 जी। तो तो ये, अब मैं मैं देख रहा था कश्मीर से भी एक रिएक्शन आया था उमर अब्दुल्ला का कि आप यूपी को कश्मीर बनाने की बात कह रहे हैं, हमारे यहाँ तो बहुत अच्छे हालात हैं आज भी, इतनी मतलब सिचुएशन में इतना।
हमेशा बंद,
कश्मीर आज भी खूबसूरत है, कश्मीर आज भी जो है एक जन्नत है।
जी, जी।
इन्होंने पूरा चाहे मिलिट्री लगा दी हो, कुछ भी लगा दी हो, लेकिन कश्मीर का आदमी खाते पीता है, उसका हट्टा कट्टा है, उसकी जो जिस्मानी ताकत है वो इतनी ज्यादा है क्योंकि उसे हर चीज मिलती है।
हाँ, तो
सबसे कम मरीज कश्मीर में होते हैं।
जी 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 जी।
सबसे कम जो है एक तरह से बेरोजगारी कश्मीर में है।
हम्म।
तो ये कहेंगे कश्मीर बना देंगे, फिर कह दिया जी बंगाल बन जाएगा। अरे बंगाल एक ऐसा स्टेट है जिसके मैं तो सोचता हूँ दिल्ली कब बंगाल बन जाए। आप समझिए बंगाल में जो मेट्रो है उसका किराया पांच रुपए आज भी।
जी, ये बहुत बड़ी बात है।
पांच रुपए।
जी जी।
आप दस स्टेशन जाओ, पंद्रह स्टेशन जाओ, पांच रुपए लगते हैं। या मेट्रो में लग जाते हैं आदमी के दो चार साल दिन घूमता है तो ढाई सौ पांच सौ रुपए का बिल आ जाता है।
जी जी।
तो मैं तो चाहूंगा हिंदुस्तान की जो मेट्रो है, दिल्ली की मेट्रो, वो सारी जो है पश्चिम बंगाल की और कलकत्ता की मेट्रो बन जाए।
जी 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 जी। ये बहुत अच्छा, ये ये तो एक तरह से पासा उल्टा पलट गया, मुझे ऐसा लगा कि कहा था किसी और इरादे से, लेकिन आप जैसे लोग अब इस तरह से कंपेयर करने लगे।
कहा है तो आप सच बताओ ना, मेरा मंतव्य क्या है?
हाँ, तो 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 अब देखिए, अब आप सच की उम्मीद कर रहे हैं, ये भी एक मेरे ख्याल से उम्मीद कुछ ज्यादा है आपको।
इसका मतलब आप तो देखिए पूरा हिंदुस्तान मानता है कि भारतीय जनता पार्टी ने गोएबल से एक ही बात सीखी है कि झूठ बोलो, बड़ा झूठ बोलो, लगातार बोलो और बोलते ही रहो।
हाँ। हम्म,
मैं मुझे एक बचपन का एक चुटकुला याद आता है। एक बार एक औरत अपने घर में खाना बना रही थी तो बच्चा छोटा भगा भगा आया, बोला मम्मी मम्मी गली में ना दो मंजिल ऊंचा कुत्ता आया।
हाँ। हम्म, अच्छा, हम्म,
दो मंजिल ऊंचा कुत्ता है। तो माँ बोली तेरे को करोड़ों बार समझाया कि तू झूठ मत बोला कर।
जी, अच्छा अच्छा,
<laughs> लेकिन तू झूठ बोलने से बात नहीं आता।
हाँ, दो मंजिला कुत्ता कैसे आ गया?
तो वो बच्चा जो था वो योगी था।
अच्छा, इनके बचपन के भी वाकयात आपको मालूम है? ये तो ये ये खुद सुनाते हैं।
खुद ही सुनाते हैं, सुनाए बिना कैसे पता चलेगा?
ये देखिए, अब अब तो बात यहाँ आ गई कि अब वो अपनी जबान से ही ऐसी बातें कह जा रहे हैं जिससे कि वो खुद ही पकड़ में आ रहे हैं। इसका
बिल्कुल खुद पकड़ में आ रहे हैं, क्या मतलब समझे नहीं, इनकी हाँ। अकल का दिवाला निकल जा रहा होता है ना।
हाँ।
जैसे आदमी जो है जब हताश हो जाता है तो वो क्या करता है?
हाँ।
हताश
अच्छा अच्छा अच्छा, एक चीज और समझने की है, आपने बीजेपी के नेताओं के बारे में बहुत कुछ कहा। आ, अभी एक फोटो आई है सामने हमारे गृह मंत्री जी की, जो जो चाणक्य कहलाते हैं बीजेपी के।
वो देखिए,
चाणक्य क्या मतलब उनके यहाँ मतलब ये है कि इम्पॉसिबल को पॉसिबल बनाने वाला आदमी, कहीं भी इलेक्शन लड़वा लो सब वो तो जीतते ही जीत के ही आते हैं। ये उनकी एक इमेज बनाई गई है, प्रोजेक्ट परसेप्शन बनाया गया, नैरेटिव बनाया गया।
परसेप्शन बनाया गया,
अब ये इस तरह से थके हुए इंसान की तरह से जो वो बैठे हुए हैं, फोटो उस तरह की आ रही है, आपको क्या लगता है कि क्या ये इलेक्शन की ही घबराहट का वही हिस्सा है?
नहीं नहीं, ऐसा है ना, अंदर से टूट गए हैं ये।
हम्म।
अब टूट गए तो आदमी जाके अपने रोने के लिए तो उसे तकिया चाहिए होता है या अपनी बीवी का या किसी का।
अच्छा, शायद वो ऐसे सोच, शायद अब वो ये सोचने लगे होंगे कि यार हम ये अडानी अंबानी की नौकरी में अपने आप को कब तक तबाह करेंगे, क्या कुछ है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और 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 एक तो बयान साहब बीजेपी का एक और आ गया कि अडानी और अंबानी की तो पूजा करनी चाहिए, ये एम्प्लॉयमेंट देते हैं लोगों को, नौकरियां देते हैं।
जी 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 जी।
तो अब अब ये जो थकन है।
ये अडानी अंबानी किसी अपने ड्राइंग रूम में बैठ करके क्या ये
ना ना, वो भी भागने की तैयारी में है।
क्या वो हँसते नहीं होंगे कि यार ये हमने क्या क्या करा दिया इनसे?
उन्हें अपने पाप नज़र आ रहे होंगे कि अगर सरकार बदल गई गलती से तो ये ईडी, सीबीआई, ईडी, एनआईए और सीबीडीटी ये सब हमारे पीछे ही पड़ेंगी अब, और हमें भी नीरव मोदी और जो दूसरे मोदी और माल्या है उसकी तरफ भागना पड़ेगा।
हाँ। हम्म। हम्म। दूसरे मोदी को आप क्या कह रहे हैं? कौन मतलब कौन कौन से मोदी को कह रहे हैं आप?
भाई एक मोदी तो सबको पता है नीरव मोदी भागा हुआ है।
हाँ। हाँ हाँ ये बात तो सही है। ये देखिए कौन कौन कब भाग सकता है पॉलिटिक्स में? हमने इंडिया में तो खैर कम देखा, पाकिस्तान में तो बहुत लोग बहुत जल्दी से भाग जाते हैं लंदन वगैरह।
नहीं नहीं नहीं, <clears throat> हिंदुस्तान के अगर एक सौ चौवन सुपर रिच हैं तो आप ये समझ लीजिए आज के समय में 112 हिंदुस्तान से बाहर भागे हुए हैं।
हाँ। अच्छा नहीं मैं पॉलिटिशियंस की बात कर रहा हूँ, मैं पॉलिटिशियंस की बात कर रहा हूँ।
उन्होंने विदेशी पासपोर्ट, तो पॉलिटिशियन हिंदुस्तान क्योंकि बड़ा मुल्क है, तो हिंदुस्तान का बड़ा मुल्क, पाकिस्तान छोटा मुल्क है।
हाँ हाँ। हाँ जी हाँ जी।
पाकिस्तान तो हमारे एक स्टेट के बराबर है, यानी यूपी में दो पाकिस्तान बन जाए, तो इसलिए वो उन्हें बेचारों को भागना पड़ता है, उन्हें छोड़ना पड़ता है, यहाँ दूसरे स्टेट में चले आते हैं।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। उन्हें मुल्क छोड़ना पड़ता है। यहाँ एक दूसरे स्टेट में चले जाते हैं, जहाँ अपनी पार्टी की हुकूमत होती है वहाँ चले जाते हैं।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ, वहाँ चले आते हैं, या और तरह से वो कहते हैं जी अपना धंधा ही बदल लो, कहेंगे मैंने संन्यास ले लिया है, मैंने राजनीति छोड़ दी है।
तो जी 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 हाँ हाँ। अच्छा अच्छा अभी एक बहुत ही अहम इशू है, चल रहा है कर्नाटक में हिजाब वाला।
जी जी
उस पर अदालतों ने जो रुख इख्तियार किया है, कर्नाटक हाई कोर्ट ने कह दिया कि साहब जब तक फैसला नहीं होता तो आप अपनी ड्रेस पर इंसिस्ट मत करो, जिद मत करो।
जी, नहीं उन्होंने उन्होंने बड़ा क्लियर कहा है,
और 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 सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि हम अभी सुनने को तैयार नहीं हैं।
हाँ, क्योंकि ये सब जुडिश है मामला वहाँ पर।
तो तो हाँ तो आप आप एक वकील के तौर पर, एक सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर इसे कैसे देख रहे हैं?
देखिए इस मुद्दे को उठाकर बीजेपी फिर वो हिंदू मुसलमान का खेल खेलना चाहती है, और हिजाब लड़कियां पहने ना पहने ये एक व्यक्तिगत पहनने का विषय हो सकता है, लेकिन जो इस समय जो कर्नाटक हाई कोर्ट के प्रधान न्यायाधीश हैं, तीन जजों की जो बेंच बनाई है, उसने जो इंटरिम ऑर्डर पास किया उसने कहा कि तिलक नहीं लगाएंगे आप, भगवा नहीं पहनेंगे, लड़कों पे भी रोक लगाई है कि आप तिलक लगा लें, भगवा दुपट्टा पहन लें, उस वो भी नहीं पहनेंगे, सब पे रोक लगाई है।
हाँ हाँ। जी जी। जी जी। हाँ। हम्म। हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और लड़कियों को कहा है आप भी हिजाब ना पहनो ताकि जो ड्रेस कोड है उसे फॉलो कर लें, और जब तक हम फैसला नहीं करते तो दो चार दिन जो है, क्योंकि हिंदुस्तान में या कहीं भी झगड़े को निपटाने की दो तरीके हैं, या तो आप इस झगड़े के खिलाफ जो अदालत में जाए, अदालत उस सच झूठ का फैसला करे कि what what is the correct law land, law of the land, तो लॉ ऑफ द लैंड तो वो डिसाइड होना चाहिए, जिसे सम्मानना चाहिए।
हम्म। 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 जी जी। हाँ। जी जी। जी जी जी।
जब तक वो नहीं मानता तब तक आप जो अगर उसको सड़क पर फैसला करेंगे तो उसमें दोनों पक्षों को अति करने की या अपनी मनमर्जी करने की छूट मिलेगी।
हाँ। जी जी।
तो उसने जैसे एक एंकर है अमीश देवगन, उसने कहा जी मैं तो साड़ी पहन के चला जाऊंगा स्टूडियो में, तो मुझे उसकी बात बड़ी अच्छी लगी।
हम्म। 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 हम्म।
मैंने एक दिन इसको ब्रा भी सप्लाई करेंगे हम, पेंटी भी देंगे, एक भी ब्लाउज भी देंगे, लिपस्टिक भी देंगे, बिंदी भी देंगे, हाँ।
हाँ, और फ्री सब? हाँ
फिर अमीश देवगन आएगा, कहेगा ये मेरी स्वतंत्रता।
हाँ।
तो यानी ये समझिए कि हिजाब के विरोध में ऐसा एंकर जिससे लोगों को प्रेरणा मिलनी चाहिए, वो वैसी बेवकूफ़ी की बात करे कि मैं जो है हिजड़ा बन के चला जाऊंगा।
हाँ।
तो अगर हिजड़ा बनने के लिए एक एंकर तैयार है तो आप मान लीजिए पूरा मोदी मीडिया हिजड़ा बना हुआ है।
हम्म हम्म हम्म। जी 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 जी।
और ये हिजड़े जो हैं पूरे देश में हिंदू मुसलमान का फसाद से इसलिए खड़ा करना चाहते थे क्योंकि पहले चरण का जो मतदान था उसमें जो है हिंदू मुसलमान नहीं कर पा रहे थे।
हम्म हम्म।
इन्हें लगा कि हमें जो है लोग वोट नहीं देंगे। अब आप देखिए एक अजीब सी बात क्या हुई, अजीब बात ये हुई कि इन्होंने अखिलेश यादव की एक छवि बनाई कि टोटी चोर है, और टोटी चोर को वहां के लोगों ने क्या उसको ट्रांसफर कर दिया।
जी जी जी।
उन्होंने कहा कि एक तरफ तो हम नल वाले को वोट देंगे और दूसरी तरफ कहा कि जो वो लोकदल वाले हैं उनका चुनाव चिन्ह हैंडपंप है।
हम्म हम्म। जी जी।
तो वहां पर एक नारा चल गया कि हम वोट किसको देंगे, बोले हम टोटी को देंगे, हम जो है नल को वोट देंगे।
जी जी जी। हाँ। अच्छा। हाँ।
तो नल जिसको ये बुराई बना रहे थे वो अखिलेश यादव का एक तरह से ट्रेडमार्क बन गया।
जी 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 जी।
तो जैसे कहते हैं किस्मत खराब होना, कि आदमी जो है ऊंट पे भी बैठ जाए तब भी कुत्ता काट लेता है।
जी जी। हाँ।
तो बीजेपी वालों के साथ यही हो रहा है, ये बेचारे ऊंट की सवारी करते हैं तो कुत्ता काट लेता है, हाथी की सवारी करते हैं तो कुत्ता काट लेता है, यानी इनके बुरे दिन आ गए हैं।
तो आप आप ये कह रहे हैं कि किसी कहीं भी भाग लो, कहीं भी चले जाओ, अब वो बच नहीं सकते, आप ये कहना
देखिए आप इससे ज़्यादा बदकिस्मती क्या होगी कि 2 अक्टूबर को लखीमपुर खीरी में अजय मिश्रा टेनी के बेटे अभिषेक मिश्रा मोनू ने किसानों को पहले गोली मारी षड्यंत्रपूर्वक, फिर उसके बाद जो है उनको कार से कुचला, उसके बाद जो है वो फरार हो गया और उसने कहा जी मैं वहाँ नहीं था।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
टेनी ने कहा कि अगर मेरे बेटे पे आप प्रूव कर दें कि ऐसा हुआ है तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा।
हम्म।
उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के कहने पर सीबीआई ने एक लंबी चौड़ी चार्जशीट दी पाँच हज़ार पेज की, और उसमें प्रूव किया कि मुख्य अभियुक्त कौन है, मिश्रा है, अभिषेक मिश्रा है।
हम्म।
और अभिषेक मिश्रा के मामले को किसानों ने उठाया।
हम्म।
पहले चरण के मतदान के बाद अभिषेक मिश्रा का मामला थोड़ा दबा हुआ था।
हम्म।
इलाहाबाद हाईकोर्ट के एक जज हैं राकेश सिंह, उनके मन में पता नहीं क्या आया, उन्होंने कहा ठीक, वो एक तरह से वैसे दिखा तो रही रहे हैं कि उन्होंने अभिषेक मिश्रा को एक उदारता से मदद की, लेकिन हुआ उल्टा।
फेवर क्या? हाँ। हाँ।
हुआ उल्टा क्या कि जो जख्म था जो अभी जरा धीरे धीरे भर रहा था उसको उन्होंने उघेड़ दिया और उसमें नमक रगड़ दिया।
हाँ, उसका नुकसान। हाँ।
अब किसानों के जख्म पे अगर आपने नमक रगड़ दिया और लखीमपुर खीरी के मेन अभियुक्त को बरी कर दिया तो आप समझिए किसानों को कितनी आग लगेगी।
जी जी जी। जी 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 जी।
700 किसानों की मौत को किसानों में भुलाने की गवर्नमेंट ने कोशिश की कि पंजाब का किसान भूल जाए, यूपी का भूल जाए, लेकिन ये चार किसान जिनको कुचल के मारा गया थार गाड़ी से, वो मुद्दा जो है एक बेल से फिर जागृत हो गया।
हाँ। जी जी। जी जी जी।
और उसी दौरान अब वोट पड़ने हैं, 14 तारीख को और 20 तारीख को उसी बेल्ट में वोट पड़ने हैं।
हाँ हाँ। या, ये, यानी ये भी बीजेपी के खिलाफ ही जाएगा।
यानी मैं नहीं समझता कि ये बेल इस समय क्यों मिली, लेकिन मैं मन से मानता हूं कि जो वहाँ के जो जज रहे होंगे वो कहीं ना कहीं इनकी जिसे कहते हैं ना रक्षा में हत्या, कि हम बचपन में कहानी पढ़ते थे कि दो बच्चे थे घर में रहते थे, तो कबूतर का एक घोंसला सा बना हुआ था, तो बच-, छोटे भाई बहन थे, उन्होंने सोचा कि धूप आएगी तो बच्चों को अंडे जो है बेचारे परेशान होंगे, तो उन्होंने अंडों को उठाया और दूसरी जगह छायादार जगह रख दिया।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। हाँ। हाँ।
अब वो देखते रहे, तो शाम को जब कबूतरी आई तो उसे अंडों को छुआ नहीं, क्योंकि अगर आप अंडों को कोई आदमी छू ले तो उसकी गंध उसमें बच जाती है, तो कबूतरी ने उनको जो है छुआ नहीं और उसने अपनी चोंच मार के उन अंडों को नीचे गिरा दिया।
हम्म। हाँ। जी जी जी। हम्म।
ये कहानी मैंने बचपन में पढ़ी थी।
हम्म। जी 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 जी।
तो उसे हम बोलते हैं रक्षा में हत्या, कि इंटेंशन आपकी अच्छी थी लेकिन नतीजा उसका उल्टा निकला।
जी जी। हाँ।
तो ये जो इलाहाबाद हाई कोर्ट से जो अभिषेक मिश्रा टोनी को जो टेनी को जो ये बेल मिली है, ये भी बीजेपी का एक तरह से समझो पतन के अपशगुन है कि ये हारने जा रहे हैं, और हारने इस हद तक जा रहे हैं कि आज के समय में तो यह है कि अगर कोई इन्हें पानी पिलाएगा तब भी वो जहर बन जाएगा।
सही सही। हाँ। जी जी जी।
कहते हैं ना कई बार दुआ होती है तो जहर भी पानी बन जाता है, और बददुआ होती है तो पानी भी जहर बन जाता है।
हम्म जी जी। हाँ। वो जी जी। हाँ।
तो इनके साथ विचारों के साथ ये हो रहा है और ये हार रहे हैं।
सही सही।
और इसीलिए योगी जी ने जो ये बोला कि यूपी जो है केरल बन जाएगा, कश्मीर बन जाएगा या पश्चिम बंगाल बन जाएगा, तो उनका जो शक्ल का भाव था ऐसे लग रहा था he is a melting man, यानी एक उनकी जो छवि जो थी ना अकड़ की, वो ऐसी थी जैसे आइसक्रीम पिघल रही हो, जैसे आप सीख वाली आइसक्रीम कभी खाओ तो आधी मुंह में जाएगी आधी कपड़ों पे आएगी, तो ऐसे ही योगी जी का चेहरा लग रहा था कि now he is going to start his his finish.
हम्म। हम्म हम्म। जी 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 जी। हाँ हाँ। जी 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 जी। जी जी जी। हम्म तो ये ये बहुत ही बड़ी बात है और अब ऐसे हालात बन रहे हैं कि हर चीज़ बीजेपी के अगेंस्ट जा रही है, हालात बिल्कुल बदल रहे हैं। ये बहरहाल दस मार्च तक हमें इंतज़ार करना होगा। अभी तक अलग अलग जो रिपोर्टें आ रही हैं उससे हालात तो बिल्कुल उसी तरह से हैं जिस तरह से रविंद्र कुमार जी ने बताया। बहुत ही बेबाक अंदाज में अपनी बात रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया रविंद्र कुमार जी, आपने हमें समय दिया। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, शुक्रिया। जय भारत, जय हिंद।
Media Star World के और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं। और अगर हमारी खबर सच्ची और अच्छी लगे तो अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर अकाउंट पर ज़रूर शेयर करें।